असलम आलेकूम हेलो नमस्ते मेरा नाम आसेफ हूं और मैं आज आपको बताने वाले हूं रोटी रवा टोस्ट तो यह चपाटी मतलब रोटी है नास्तेकी अगर आपके पास बस भीज है तो उससे भी आप बना सकते हो तो अभी बच्चिवी चपाटी के कैसे यूज करते हो तो रेसिपी बताती हूं पर और बी रेसिपी चाहिए तो मुझे बोलना में वो बनाती रहती हूं कुछ भी दिमाग में आता है वो तो फिर यह बारिक सूजी है जिसके रवा सीरा उपिट बनाते है जिसको सेमोलीना बोलते है यह गर की मलाई है और लाल मेर्शी पाडर औ तेस्टी भी है और हेल्दी भी है यह आप रेसिपी जोड़ ट्रेक करना और लाल मेर्शी पाडर और और नमक बस अभी इसको थोरा पानी डालके बिगनों कर लखते हो और अभी ज्यादा पानी नहीं डालते फिर अभी थोड़ा यह भिग जाता है तो इसमें कटे हुए सब वेजिटेबलेत करती हूँ और केसे बनाने का है वह मैं आपको बताऊंगे तो अभी और जड़ा पाणी डालती हूँ जड़ा मलाई तो आप डालना तो बस अभी इसको सूजी को थोड़ा आर्राम करने देती हूँ ताकि वह फूल जाए अच्छे से और सेट हो जाए बाद में केसे बनाने का है वह बताती हूँ कैश्याव आसे अदय तो है निटेबल काट लिए यह प्याजे गाजरे केशिकम यानि सीमला मिर्चे तलमाटर है और पोत मिर्रे आप कुछ भी और वेजिटेबल भी एड्ट कर सकते हो पनीर भी डाल सकते हो तो यह ऑभी हुआ आपि इसमें सब यह वेजिटेबल करती हू बहुत हेल्दी है टेश्टी भी बनेगा अगर आपके बच्चे या आपके भाइबे जो चपाटी नहीं खाते हो या फिर वेजिटेबल नहीं खाते हो तो इसके लिए अच्छा उप्सन है और मैंने पानी पेले क्यों कमेद किया था कि टमाटर और प्यास का थोड़ा पानी यह निकलता है फिर बहुत यह पतला नहीं हो जाए क्योंकि आमको इसको रोटी के ओपर चिपकाने का है और फिर इसको तवे पर सेलो फ्रै करने का है तो एक हेल्दी भी ओप्सन है और सरीर के लिए और बोडी के लिए अच्छा है और पेट भी भरता है तो नास्ते में किया है यह दो चापाटी को एसे टुक्रे को ही है मतलब फोर पीस की है इसके चार पीस की है पिजस के जैसा आपको लगता होगा बस अभी इसको इसको इदर में ने किया किया नोश्टिक का तवा पर गरम करने को रख दिया है नोर्मल जो तवा है उसके भी कर सकते हो फिर इसके लिए मैंने आपको बोला था कि ज्यादा पानी मत डालना कि फिर बहुत पानी डालोगे तो फिर बनाने के वक्ति यह सब मसाला यह वेजीटाबल निकल सकते है और अच्छे से गरम कर लिए मिन इसको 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 अब कुछ में पालक की भाजी एट कर सकते हो पनीर है फिर क्या बलते है चीज है 25 अभी एट नहीं करने का जब हो जाए तो उपर से आपके बच्चों को या भाई बेन को एट करके पीजा के जिए से देने का गाजर है हरी मिर्च आप खाते हो तो वह भी डाल सकते हो और मैं हरी मिर्च नहीं खाती इसके ले में सिंगा मिर्च जिसको केप्चिकम बोलते हो डाली हो और बहुत हेल्दी टेस्टी है इंसाल आप ज़रो ट्रे करना मुझे आप से कमी में बताने एक तो आपको बना के बताती हो फिर तब बना लूँ में बार्ने आपको डायरेक इसके पक तकता है आप देख दको पलवाइस इसके लिए आजे नो श्रीक का यूज करना इसको दूसरी तरफी अच्छे से पकाती हो और फिर दूसरी तरफ बना लेती हो अच्छे से देख सके पड़कोएं बतावी इसको रेप्लेश में निकालती हो और दूसरे सब डालती हो सब करें बताती हो दूसरी भी मैने रेज्चछ करके रख लेख propor में बादस के सबस्टें बेना निखात लिए और ऊझ्यूल का COC बाद में बना होंगी क्योंकि अभी 11 की दावत है तो गर में कौन नहीं रहता और अकली में रहती हूं तो वीडियो नहीं बन पाते तो इसके लिए कौन खाने वाला भी चाहिए तो में वीडियो बनाऊ ना तो इसके लिए भी सब रेसिपी पेंडिंग पढ़िए तब जैसे रेसिपी बनती है तो वह मैं आपको बताऊंगी और यह रेसिपी कैसी लगी यह से मुझे कमेंट में बताना और और भी चापाटी की रेसिपी आपको देखने की होई जो बचीवी चापाटी की रेसिपी तो भी मुझे कमेंट में बताना तो और भी ट्राइ करके आपको ब झाल झाल झाल